Hello friends, welcome back to the channel. भाई बहुत जल्द महिंद्रा की XUV 3xO जो है लॉन्च होने वाली है। भाई एक दिन रह गया है, उससे पहले कुछ फीचर्स हैं जो कंफर्म करे हैं महिंद्रा ने उसके exterior और interior को लेके। एक टीजर सा जनरेट करा है जिसके बाद भाई हाइप बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और ये बात नई नहीं है भाई, महिंद्रा के साथ महिंद्रा ना हाइप क्रिएट करने में बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हो चुका है। अब डिलीवर कितना कर पाता है वो तो बात की बात है, पर पहले डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं जो इस टीजर के ज़रिए उसने बताने की कोशिश करी है, या फिर कह सकते हैं कि कौन से फीचर्स हैं जो उसने कंफर्म करे हैं कि भाई आपको मिलने वाले हैं। तो भाई देखिए, सबसे पहले exterior से स्टार्ट करते हैं। जो exterior की जो स्टाइल दी गई है ना भाई, ये पूरी तरह से अपडेट कर दी गई है। जो लोगों को शिकायत थी कि भाई गाड़ी बहुत ज़्यादा आउटडेटेड दिखती है, जो कि दिखती थी वो, तो उसको बिल्कुल ही ज़्यादा इंप्रूव कर दिया है कंपनी ने, बिल्कुल ही चेंज कर दिया है गाड़ी का फ्रंट लुक। और उसमें जो आपको अपडेटेड दिखेगा ना, वो एक नई ग्रिल, एक पूरा नया बम्पर आपको देखने को मिलेगा, जो इससे पहले आपने किसी भी महिंद्रा की गाड़ी में देखी नहीं होगी। अब देखिए बात करें भाई उसकी हेडलाइट सेटअप की, जो भाई पहले बेसिक सा दिया जाता था, सिर्फ डीआरएल है जो एलईडी में दी जाती थी, उसके अलावा एलईडी जो लाइट है वो कहीं नहीं देखने को मिलती थी। पर अब वो शिकायत भी दूर कर दी गई है। पूरा जो लाइट सेटअप है ना, पूरा एलईडी कर दिया गया है, जिसमें आपको प्रोजेक्टर देखने को मिलेगा फुल एलईडी सेटअप के साथ, और फॉग लैम्प भी आपके एलईडी में आपको देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं भाई इसका जो डिज़ाइन इंस्पायर्ड है ना, वो महिंद्रा की जो आने वाली ईवीज़ है ना फ्यूचर में, उनसे बहुत ज़्यादा हैवीली इंस्पायर्ड दिखता है। और ये कोई नई बात नहीं है, इससे पहले टाटा भी ये चीज़ कर चुका है। उनकी गाड़ियों का डिज़ाइन लगभग लगभग अब सेम सा होने लगा है और वो जो है फ्यूचरिस्टिक दिखता है, क्योंकि भाई वो ईवी कॉन्सेप्ट पे बहुत ज़्यादा बेस्ड है। अब बात करें भाई इसकी जो फ्रंट एलईडी सेटअप की ना, तो ये भाई ये अब पीछे तक कंटिन्यू होता है, क्योंकि जब आप इसके बैक साइड से ऐसे देखेंगे ना, जो इसकी जो एलईडी टेल लैंप है ना, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है और कनेक्टेड सी दी गई है आपको, जिससे कि भाई गाड़ी का लुक जो है ओवरऑल निखर के आता है। और ये सेगमेंट में डिमांड भी बढ़ गई थी भाई, कनेक्टेड लाइट का जो है चलन बढ़ चुका है, जैसे एक टाइम पे सनरूफ का चलन स्टार्ट हुआ था। बात करें फीचर्स की ना, सेफ्टी में भी एक गाड़ी कहीं पीछे नहीं रहती है, क्योंकि इसमें अडास जरिए सेफ्टी आपको देखने को मिलेगी। साइड प्रोफाइल की बात करें ना, तो इसमें बड़े-बड़े टायर आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसमें भैया कंपनी इसमें 17 इंच के जो टायर है वो ऑफर करने वाली है, जिसका जो एलॉय डिज़ाइन है ना वो पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। नया लोगो आपको देखने को मिलेगा और फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन सा ये भी लगता है। अब ये तो बात हो गई आपके वही exterior की। interior की बात करें ना, तो interior जो सबसे ज़्यादा बेसिक किसी गाड़ी का दिखता था ना पिछले कुछ सालों में, तो वो xuv 300 का था, क्योंकि भाई xuv 300 को एक मेजर अपडेट नहीं दिया गया था, तो कंपनी ने उस चीज़ को ध्यान में रखा और इस बार एक ऐसा तगड़ा अपडेट कर दिया है interior इसका कि जो भाई देखने में अपनी कैटेगरी में बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है। ब्लैक और बीज या ब्लैक और ग्रे का आप कॉम्बिनेशन बोल सकते हैं जो उसमें आपको देखने को मिलेगा। और interior काफ़ी प्रीमियम होने वाला है, क्योंकि इसमें जो विजिबल हो रहा है ना, सॉफ्ट टच का भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है कंपनी ने, जो कि इस सेगमेंट में किसी और गाड़ी में नहीं हुआ है अभी तक। अब जो सॉफ्ट टच है ना, वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियमनेस बढ़ा देता है गाड़ी के interior की, तो वही इसमें बैठ के आपको एक अपर सेगमेंट वाली फील ज़रूर आने वाली है।
बात करें एक ऐसे फीचर की ना जो कंपनी बहुत ज़्यादा हैवीली फोकस नहीं करती है पर डिमांड में रहता है तो कंपनी को मजबूरी में देना पड़ता है, वो है भाई पैनारोमिक सनरूफ। या बेसिक सनरूफ भी इस गाड़ी में नहीं आता था, तो कंपनी ने उसको सुन के और बहुत ज़्यादा मतलब कस्टमर का ध्यान रखते हुए पैनारोमिक सनरूफ दिया है इस कैटेगरी में, जो कि अभी तक नहीं आता था। सिर्फ आपको क्रेटा से मिलना स्टार्ट होता था उस सेगमेंट की गाड़ी से, तो अब ये कॉम्पैक्ट एसयूवी में भी फर्स्ट गाड़ी हो चुकी है जिसमें पैनारोमिक आपको सनरूफ मिलेगा। तो आप गर्मियों में गर्मी के पूरे मज़े ले सकते हैं इसके अंदर। अब देखिए बात करें ना इसके डैशबोर्ड की, तो डैशबोर्ड भी काफ़ी ज़्यादा अपडेट किया है। स्पेशली जो इसका सेंटर कंसोल हुआ करता था ना, वो काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड नहीं था, बहुत ज़्यादा आउटडेटेड सा फील आता था। ऐसा लगता था कि भाई नाइन्टीज़ या टू थाउजेंड की कोई गाड़ी है जिसमें भाई उठा के उसे डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर दिया गया हो। तो उसको बहुत ज़्यादा अपडेट की ज़रूरत थी और उसको भी अपडेट कर दिया गया है। ड्यूअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल आपको पहले भी मिलता था, वो भी कंपनी ने कंटिन्यू करा है, पर उसका जो स्टाइल है ना वो पूरी तरह से चेंज कर दिया है। टेन पॉइंट टू फाइव इंच का टच स्क्रीन आपको देखने को मिलेगा और भाई इसमें फीचर्स बहुत ज़्यादा भर के दिए गए हैं, तो म्यूजिक सिस्टम का भी ध्यान रखा गया है। पहली बार भाई महिंद्रा यूज़ करेगी हार्मन कार्डन का म्यूजिक सिस्टम, जो कि भाई इससे पहले आपने टाटा में देखा है, तो क्वालिटी में तो कोई भी शक नहीं है कि कितना बढ़िया म्यूजिक सिस्टम है। तो म्यूजिक लवर के लिए भी एक गाड़ी बहुत ज़्यादा बढ़िया होने वाली है। अब बात करें छोटे मोटे फीचर्स की ना, तो इसमें wireless Android Auto, Apple CarPlay आपको देखने को मिलेगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी पूरी तरह से डिजिटल हो जाएगा। कनेक्टेड कार जैसे फीचर भी आपको मिलेंगे, जिसे महिंद्रा अपनी गाड़ियों में एड्रेनॉक्स बोलता है, वो भी आपको देखने को मिलेंगे इसमें। अब बात करें ना सेफ्टी वाइज, तो जैसा मैंने आपको बताया अडास आपको मिलेगा, और अडास भी कोई छोटा मोटा नहीं कि बस नाम के लिए कैमरे लगा के दे दिया। इसमें आपको रडार बेस जो है अडास देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपको अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर, लेन कीप असिस्ट जैसे फीचर, एडवांस कोलिजन वार्निंग जैसे फीचर आपको देखने को मिलेंगे, जो इस कैटेगरी में नहीं मिलते हैं। इससे ऊपर की गाड़ियों में जैसे हैरियर, सफारी और XUV सेवन हंड्रेड में देखने को मिलते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पर डायरेक्टली कॉपी करने की कंपनी कोशिश करेगी और ये फीचर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं एक्सीडेंट अवॉइड करने में। अब देखिए बात करें इसमें अडास के साथ ना 360 डिग्री कैमरा तो दिया जाएगा आपको, जिससे कि आपको ब्लाइंड स्पॉट जज करने में भी काफ़ी ज़्यादा आसानी होने वाली है। बात करें रियर सीट की ना, तो वहाँ पर भी कंफर्ट का पूरा ध्यान दिया गया है। रियर एसी वेंट्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं और भाई इसकी जो विड्थ है ना, पहले भी इस गाड़ी में कोई शिकायत नहीं थी भाई स्पेस को लेके, तीन ठीक ठाक से बंदे पीछे की सीट में आराम से बैठ सकते थे, जो इस सेगमेंट की गाड़ी में ना किसी और में नहीं आते थे। उस पर भी कंपनी ने दोबारा से ध्यान दिया है और उस स्पेस को थोड़ा सा और इंक्रीज करा है। तो आप सोच सकते हैं कि भाई कितना आरामदायक कंफर्ट होने वाला है पीछे की सीट में। गाड़ी की जो विड्थ है ना वो भी थोड़ा सा बढ़ चुकी है और भाई ये पहले से ज़्यादा स्पेशियस होने वाली है। पहले भी स्पेशियस थी पर अब थोड़ा सा ज़्यादा स्पेशियस होने वाली है। अब बात करें इसके बूट स्पेस की ना, जो सबसे बड़ा इसका डाउन साइड था वो भाई कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखा है इस बार। और इसका बूट स्पेस जो आपको मिलेगा लगभग 300 प्लस लीटर का आपको बूट स्पेस मिलने वाला है। तो अगर बूट स्पेस से आपको बहुत ज़्यादा शिकायत थी ना इस गाड़ी की, तो वो भी कंपनी ने उस पर काम करा है और कोशिश करिए कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बूट स्पेस निकाल के दे। अब देखिए भाई एक और चीज़ है जो इस गाड़ी में इंप्रूव हुई है, वो है इसका व्हील बेस। अब व्हील बेस से होता क्या है ना, अंदर का जो स्पेस है वो ज़्यादा मैनेज अच्छे से हो जाता है और ज़्यादा स्पेस निकल के आता है। तो इसका स्पेस थोड़ा बहुत कंपनी ने इंप्रूव करा है और आपको जो है ओवरऑल कैबिन का जो एनवायरनमेंट, जो एटमॉस्फेयर, जो स्पेस आपको मिलेगा ना, वो पहले के मुकाबले ज़्यादा बेटर मिलेगा।
बात करते हैं परफॉर्मेंस की, जो गाड़ी की सबसे मेन चीज़ होती है ना, वो उसमें भी ये गाड़ी कभी पीछे नहीं रही है। चाहे बात कर लीजिए इसके पेट्रोल इंजन की, इसके टर्बो इंजन की और इसके डीजल इंजन की, वो अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा पावर जनरेट करते थे और सबसे ज़्यादा आपको जो ड्राइव एंथुजियास्ट है ना, उनको बहुत ज़्यादा ये गाड़ी समझ में आती थी, क्योंकि इसकी हैंडलिंग भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त थी। तो भाई वही चीज़ यहाँ पे कंटिन्यू होगी। अब इस बार ऐसा है कि महिंद्रा दो जो अपने हैं पेट्रोल इंजन उन्हें कंटिन्यू करेगा इसमें टर्बो वाले, और एक में थोड़ा पावर आपको हल्का सा कम और एक में थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलेगी। जो इसकी पावर है ना, बोलने को कम है, पर जो सेगमेंट में है ना सबसे ज़्यादा पावरफुल इंजन पेट्रोल वाले ये देता है। बात करें डीजल की भी ना, तो डीजल का इंजन भी इसका बिल्कुल कम नहीं है, बहुत अच्छी पावर निकाल के देता है और टॉर्क जो है ना वो एक सेगमेंट ऊपर वाली गाड़ी से भी ज़्यादा निकाल के आपको देता है। तो ये तीन इंजन आपको देखने को मिलेंगे, जिन्हें डीजल पसंद है वो इस गाड़ी के लिए वेट कर सकते हैं। गाड़ी बहुत जल्द अब लॉन्च होने वाली है। अब देखिए बात करते हैं ना कि इसके इंजन क्वालिटी की, तो इंजन क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी रही है, पहले से ऐसी कोई शिकायत नहीं रही है। इंजन बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, लो एंड टॉर्क काफ़ी अच्छा है और भाई जिन लोगों को गाड़ी चलाने का फील लेना है ना, उनके लिए गाड़ी बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसके बाद फोर्ड इको स्पोर्ट के बाद कोई गाड़ी अगर अच्छी रही है हैंडलिंग वगैरह में, और भाई जो वो ईज़ ऑफ ड्राइविंग जो कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है ना, वो XUV 3XO ही रही है। तो भाई वो चीज़ कंटिन्यू रहेगी इसमें, और जिन्हें गाड़ी चलाने का शौक है ना, वो इस गाड़ी को डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। अब बात करें भाई इसके बेस मॉडल की ना, तो बेस मॉडल में भी काफ़ी सारे आपको फीचर देखने को मिलने वाले हैं। अब होप्स हो कि भाई छः एयरबैग आपको दिखने को मिले, क्योंकि भाई महिंद्रा हमेशा से सेफ्टी में बहुत ज़्यादा ध्यान देती है। पर एक चीज़ तो पक्का है कि आपको जितने भी टर्बो इंजन है ना, वो आपको बेस मॉडल से ही ऑफर कर दिए जाएंगे, जो पहले नहीं होता था। कंपनी वहीं पे कॉस्ट कटिंग करती है, पर इस बार उस चीज़ का ध्यान रखा गया है और वो चीज़ कंपनी इस बार आपको शिकायत का मौका नहीं देगी। जिनको भाई सस्ते दाम में टर्बो इंजन लेना है पावर वाला, वो भी भाई बेस मॉडल से ही ले सकते हैं। तो ये थी सारी information feature XUV 3xO के, जो कि भैया अब लॉन्च होने वाली है। तो कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो में कमेंट में ज़रूर बताएं। अब भाई जब गाड़ी लॉन्च हो जाएगी उसके बाद एक डिटेल वीडियो बनाया जाएगा, इसके ऊपर सारे फीचर को ढंग से एक्सप्लेन किया जाएगा, तो भाई उस वीडियो का भी आप वेट करिए। तो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक बने रहे हमारे चैनल के साथ Shridesh vlogs. Thank you for watching.